Hello everyone, welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे sold का क्या मीनिंग होता है। Sold means to give something to somebody who pays for it and is then the owner of it. Means किसी को कोई चीज़ दे देना और जो उसके लिए कुछ पे करे और वह उसका ओनर हो जाए, यानी कि किसी को कुछ बेचना, दाम लेकर वस्तु देना और ग्राहक का वस्तु का स्वामी हो जाना, that is sold. यानी कि किसी को कोई चीज़ बेच देने के बाद वह उसका नया स्वामी हो जाता है। जैसे I sold my old car, यानी कि मैंने मेरी पुरानी कार बेच दी। जब तक मैंने मेरी कार नहीं बेची थी तब तक उस कार का स्वामी मैं था, यानी कि ओनर मैं था, और अब मैंने उसे बेच दिया है और बदले में पैसे ले लिए हैं, तो अब वह कार नए ओनर की हो गई है जिसने उसके लिए पे किया है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching.